दोस्तो आज के इस वीडियो में आपको सिखाने वाला हूँ कि आपके मोबाइल फोन के अंदर आने वाले अन्वांटेड एड को आप क्या से हटा पाओगे अब दोस्तो आप कुछ भी काम कर रहे हो या फिर किसी भी एप को ओपन करते हो और आपके सामने एड़ोटाइजमेंट आ जाता है जिसका कोई भी मतलब नहीं होता है पर दोस्तो उससे आपको कापी सारी प्रेशानी होती है और आपके काप में भी कापी सारी प्रॉबलम होत तो उन एड़ोटेजमेंट को हटाने का एक आसान तरीका बताने वाला हूँ और लाइव करके दिखाने वाला हूँ तो फिर आओ वीडियो को सुरू कर दे अब दोस्तों इसके लिए आपको अपने मोबाइल फोन के अंदर गूगल क्रॉम को ओपन कर देना है उसके बाद राइट कोरनर पर थ्री डॉट पर क्लिक कर देना है उसके बाद यहां से निचे के और स्क्रॉल करोगी तो सेटिंग पर क्लिक कर देना है उसके बाद आपको scroll करना है तो आपको यहाँ पर एक notification का option मिलेगा तो इस पर click कर देना है उसके बाद यहाँ पर आपको निच्चे की और again scroll करना है यहाँ पर कुछ site का permission होगा तो यहाँ पर आपको videosite.com पर click कर देना है और यहाँ से आपको इन सारों को बंद करना है अगेन दोस्तो बैक चला जाना है और इसी परकार से दोस्तो इन तीनों site को आपको unallow कर देना है यानि कि इन notification allow को बंद कर देना है उसके बाद दोस्तो आपको उपर आना है और आपको all notification को बंद कर देना है अब दोस्तो आप try कर पाओगे कि आपके मोबाइल फोन के अंदर एडवोटेजमेंट कापी हद तक कमाएगे